हेलो फ्रेंड्स, मैं सुमित बागुल आप सबका आपके चहीते सेक्स एक सुखी जीवन का मंत्र डॉक्टर विजय दहीफले के साथ इस खास कार्यक्रम में तहे दिल से स्वागत करता हूं। दोस्तों, जब भी हमें कोई मेडिकल इमरजेंसी आती है या फिर स्वास्थ्य से जुड़ी कोई भी परेशानी आती है, तब हम क्या करते हैं? सबसे पहले हम अपनी फैमिली या हमारे फ्रेंड्स के साथ वो सारी चीज़ें शेयर करते हैं। पर जब भी कोई सेक्सुअल बीमारी सताती है तब हम क्या करते हैं? हम वो किसी को नहीं बताते, हम शर्मा जाते हैं। पर दोस्तों, अब ऐसा करने की कोई भी ज़रूरत नहीं, क्योंकि डॉक्टर विजय दहीफले आपके लिए लेके आए हैं खास सेक्स एजुकेशनल शो। दोस्तों, एक ऐसा शो है, एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर आप आपके सेक्स रिलेटेड सारे प्रॉब्लम्स शेयर कर सकते हो और डॉक्टर विजय दहीफले इन सभी के बहुत ही पॉजिटिव तरीके से जवाब आपको ज़रूर देंगे। पर शो को शुरुआत करने से पहले जानते हैं डॉक्टर विजय दहीफले के बारे में। डॉक्टर विजय दहीफले ये सेक्सोलॉजिस्ट, यूरोलॉजिस्ट और एंड्रोलॉजिस्ट है। डॉक्टर के क्लिनिक औरंगाबाद, हैदराबाद, दिल्ली में द्वारका, pune, नवी mumbai में नेरुल, दादर, अंधेरी, कल्याण, नासिक, अहमदाबाद और दुबई में है। डॉक्टर विजय दहीफले का भारत एवं अन्य देशों में कॉन्फ्रेंसेस और सेमिनार के लिए आना जाना रहता है, जिसमें डॉक्टर सेक्स रिलेटेड सलाह मशवरा करते रहते हैं। चलिए दोस्तों, आपको डॉक्टर साहब के क्लिनिक्स के बारे में पता चल गया है। डॉक्टर साहब हमारे साथ है। Doctor, welcome to the show.
नमस्ते।
डॉक्टर, हम बात कर रहे हैं सेक्सुअल डिसफंक्शन की और सेक्सुअल डिसफंक्शन के साथ अभी एक hygiene और वो सारी चीज़ें हैं, पर ये जो कोरोना नाम का एक वर्ड हमारे आ, आसपास घूम रहा है, वो बहुत ही आ, मतलब उसने जीना बहुत डिफ़िकल्ट कर दिया है।
Sure. Hygiene and corona definitely. Yes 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 correct. Hmm. Definitely definitely.
तो उसी के सिलसिले में आपने Public demand की वजह से ये टॉपिक सिलेक्ट किया है, कोरोना पैंडेमिक और सेक्सुअल डिसफंक्शन।
Sure. Definitely. Yeah.
उसके बारे में हम आपसे जानना चाहेंगे।
Yes. Sure.
सर, सबसे पहले एक बहुत अहम सवाल, सेक्स की वजह से हम कोरोना रोक सकते हैं क्या?
Yeah. Hmm. यस. यहाँ पे सूरज जी हमारे पूरे दर्शक यहाँ पे बैठे हैं ये कोरोना पैंडेमिक के सिचुएशन में सेक्सुअल एजुकेशन, सेक्स अवेयरनेस और सेक्सुअल सेफ्टी, इसके बारे में पूरी जानकारी हम ले रहे हैं। सिर्फ कोरोना नाम सुनने से आधे लोग तो डिफंक्ट हो गए।
हम्म।
काफ़ी फ़ोन आने चालू हो गए, सर ये वातावरण से मुझे फीलिंग, पहले बहुत फीलिंग आती थी, पहले बहुत मैं एक्टिव था, लेकिन अभी कुछ फीलिंग ही नहीं आ रही है, कुछ कर ही नहीं पा रहा हूँ। तो ऐसे केसेस में क्या करना चाहिए?
हम्म।
क्या सवाल पूछा आपने?
कोरोना रोक सकते हैं क्या सेक्सुअल एक्टिविटी करने से?
यस, हाँ, तो एक तो मैं क्या कहता हूँ, ये सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज नहीं है।
हम्म।
एक तो सेफ्टी मिल गई, लेकिन कैसे रोक सकते हैं? सेक्सुअल एक्टिविटी से हमारे बॉडी में जो एंटीबॉडीज तैयार होते हैं, आईजीजी, आईजीए और आईजीएम, ये एंटीबॉडीज जो है आपकी प्रतिकार शक्ति, रोग के अगेंस्ट में लड़ने की पावर या जो वाइट ब्लड सेल्स है उसे ख़त्म करने की पावर बढ़ जाती है और इनडायरेक्टली सेक्सुअल एक्टिविटी से कोरोना हम रोक सकते हैं।
हम्म। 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 सर, अ, एक और अहम सवाल आपसे पूछना चाहूँगा, अल्कोहल, कोरोना और सेक्स, इनका क्या रिलेशन है, क्या बताओगे?
या यस, क्या संबंध है? अभी तो कोरोना में तो लॉकडाउन हो गए, घर में तो कुछ काम नहीं है अभी, तो खोल दिए और शुरू हो गए।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो स्मोकिंग, ड्रिंकिंग, अल्कोहल और कोरोना डेफिनेटली संबंध है।
हम्म।
क्यों? क्योंकि ये रेस्पिरेटरी डिसीज है, यानी एयरबॉर्न है, हमारे नाक से, हमारे थूक से, हमारे सलाइवा से स्प्रेड होता है।
हम्म। हम्म।
आपको पता है अल्कोहल की वजह से इन्फेक्शन के चांसेस बढ़ते हैं, स्मोकिंग की वजह से अपाइकल पार्ट ऑफ लंग्स में ऑक्सीजनेशन अच्छा नहीं होता है, और ऐसे केसेस में आप कुछ डायबिटीज़ हो, बीपी हो और कोरोना हो गया तो पहले आपको लंग को पकड़ लेगा, और इस तरह से ड्रिंकिंग से, स्मोकिंग से, अल्कोहल से कोरोना का इन्फेक्शन बढ़ने के चांसेस, कॉम्प्लिकेशन होने के चांसेस, निमोनाइटिस होने के चांसेस काफ़ी बढ़ जाती है।
हम्म। हम्म।
इसलिए इसे अवॉइड करना है, और आप एडिक्ट हो गए तो धीरे-धीरे उसे स्लो करना है, कम डाउन करना है।
सर एक, अ, बहुत ही अहम सवाल सारे, अ, लोगों के दिल में है, वो है, अ, सेक्स की वजह से कोरोना स्प्रेड हो सकता है क्या, उसके बारे में क्या कहोगे?
श्योर या श्योर। देखो अभी आपको अभी कहा है मैंने, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज नहीं है, लेकिन स्प्रेड कैसे होता है? फॉर एग्जांपल, आप कंडोम यूज़ करके भी आपके पार्टनर के साथ संबंध करोगे, समझो ये पार्टनर अननोन होगा, समझो ये पार्टनर बाहर गांव से आपके पास आया होगा, तो उसको इन्फेक्शन होता है और तुम्हारे रेस्पिरेशन क्या होता है, एक्टिविटी करते हुए आप नज़दीक आते हो, बहुत बार किसिंग हो जाता है या इंटीमेट होते वक्त, कडलिंग के वक्त वो एक दूसरे को ट्रांसमिट होता है।
हम्म। हम्म।
इसलिए सेक्सुअल एक्टिविटी से जो पार्टनर पॉजिटिव है, ऐसे केस में आप कांटेक्ट करोगे तो आपको कोरोना होने के चांसेस काफ़ी बढ़ जाते हैं।
हम्म। डेफिनेटली सर, एक दर्शक का कॉल आया है, अ, वो कॉल ले लेते हैं।
श्योर, चलेगा या
न्यू दिल्ली से नकुल जी हमारे साथ है। सर आपका फ़ोन कनेक्ट हुआ है, अब आपका सवाल सर से पूछ सकते हो।
हेलो।
हाँ बोलिए।
अ, सर वेबकैम सेक्स क्या होता है?
एक्सेलेंट। अभी webinar, online consultation, work from home, work at home, अभी ऐसे करने से सेक्स एट होम क्या होगा?
hmm. हम्म।
डेफिनेटली कंसेप्ट है।
हम्म।
तो ऐसे केसेस में क्या कहना है, भाई आपका पार्टनर है, आपका लवर है, जहाँ पे कहाँ तो भी अलग जगह पे है, आप यहाँ पे हो, वो वहाँ पे है, वो ट्विन सिटी में रहते हैं, तो एक तो आपको फ़ोन पे बात करनी है, फ़ोन पे बात करके एक दूसरे को सेटिस्फाई करना है। और सुमित जी वेबकैम से क्या होता है, तो आपको वीडियो, वीडियो कॉलिंग करके एक दूसरे को देखना है, लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट एक दूसरे की सम्मति लेके, काउंसलिंग लेके।
हम्म, हम्म।
बहुत बार क्या होता है नेट के ऊपर उसका रिकॉर्डिंग हो सकता है, बहुत बार उसकी वजह से हार्म हो सकती है सामने वाले को, या बहुत बार वो पार्टनर कुछ पार्ट एक्सपोज करने के लिए विलिंग नहीं हो सकता है।
हम्म। हम्म।
तो ऐसे केस में वेबकैम सेक्स कब करें, जो आप दूसरे को एक दूसरे में कॉन्फिडेंस हो और जो कोई उसका मिसयूज़ नहीं करने वाला हो, ऐसे केस में भी आप वेबकैम सेक्स करके आप एंजॉयमेंट ले सकते हो।
हम्म। सर इसी से जुड़ के मैं एक्चुअली एक सवाल आपसे पूछना चाहूँगा।
बोलिए।
कोरोना के दौरान विदाउट सेक्स करते हुए भी क्या हम ये एक्टिविटी का आनंद जो रहता है वो ले सकते हैं क्या?
हाँ, नहीं आनंद ले सकते हो क्या, यानी फिजिकल इंटीमेट नहीं हो रहे हो आप, बहुत दूर हो, डिस्टेंस पे हो, लेकिन आपको एंजॉय करना है।
हम्म हम्म। हम्म।
तो यही से इसे तो कहते हैं वेबकैम का फ़ायदा।
हम्म।
ऐसे वेबकैम सेक्स में आप एक दूसरे को देखने से प्लेजर मिलता है, आपके पार्ट्स देखने से प्लेजर मिलता है। तो एक हो गया वेबकैम सेक्स। दूसरा बहुत बार कॉलिंग, फ़ोन के ऊपर कॉल करके एक दूसरे की बात करके भी आप उसका एंजॉयमेंट ले सकते हैं।
हम्म। हम्म हम्म।
और तीसरी बात और बोलता हूँ, सेक्स टॉयज़ समझो आपके कंट्रीज़ में लीगली अलाउड हो गए तो काफ़ी हाइजीन लेके उससे भी आप एंजॉयमेंट ले सकते हो।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
और इवन बाकी भी मेथड है मास्टरबेशन वगैरह ऐसे केसेस में, लेकिन उसको लिमिट में रख के, क्योंकि जिसके साइड इफेक्ट ना हो।
हम्म। हम्म। हम्म।
और ऐसे मेथड से आप इसका एंजॉयमेंट विदाउट फिजिकल इंटीमेसी यानी फिजिकल कॉन्टेक्ट किए बगैर भी आप इसको एंजॉय कर सकते हो।
हम्म हम्म हम्म। डेफिनेटली सर, एक और दर्शक का कॉल आया है पूना से, रीना जी हमारे साथ है।
श्योर, या लेते हैं।
मैडम आपका फोन कनेक्ट हुआ है, आपका सवाल सर से पूछ सकते हो।
Hello sir.
हाँ बोलिए।
Sir corona positive partner हो तो कितने दिनों के बाद सेक्स करना चाहिए?
अच्छा, एक्सेलेंट।
ओके
देखो समझिए कितने गुने जो सवाल है।
जी।
ठीक है, आपका पार्टनर कोरोना पॉजिटिव हो गया तो डरने का नहीं, सबसे इंपॉर्टेंट डरो मत, उसे सपोर्ट करो। सुमित जी अभी क्या चल रहा है, लोग भाग जाते हैं उससे। बहुत बार तो ऐसे देखे अभी शादी होने वाली है और उसको ध्यान में आ गया कोरोना पॉजिटिव, भाग गए। नो, उसको सपोर्ट करो, साइकोलॉजिकल सपोर्ट दो, मॉरल सपोर्ट दो, उसकी इम्यूनिटी बढ़ाओ, उसको खाना अच्छा दे दो, उसकी जो अलग अलग प्रकार के मेडिसिन है आप केयर लेना है भाई आपको, मास्क यूज़ करके दो।
हम्म।
और सबसे इम्पोर्टेंट पंद्रह दिन का क्वारंटाइन रहता है, क्यों रहता है? वो पीरियड में वो जो एक्टिव फेज है उसकी निकल जाती है, उसके बाद में भी ट्रीटमेंट होने के बाद भी शेडिंग यानी तुम्हारे नाक से तुम्हारे मुंह से ड्रॉपलेट्स निकल के उसका शेडिंग होते रहता है, तो कम से कम डेढ़ महीना कांटेक्ट नहीं रखना है।
हम्म। हम्म।
और डेढ़ महीने के बाद भी जो रखना है तो मास्क यूज़ करके रखना है।
हम्म। हम्म।
ये सब बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन सबके लिए है, लेकिन उसे अवॉइड करके भागो मत। या बहुत बार तो ऐसा देखा है छोड़ के निकल गए, अभी कोरोना हो गया, फिर भाग के सवाल नहीं है, किसको भी बाद में हो सकता है।
हम्म।
तो ये केयर बरतनी जरूरी है। इन शॉर्ट डेढ़ महीने के बाद मास्क यूज़ करके आप कांटेक्ट कर सकते हो।
हम्म। सर ओरल सेक्स होता है, एनल सेक्स होता है, क्या इसकी वजह से कोरोना स्प्रेड हो सकता है?
यस यस, बहुत अहम सवाल पूछा है आपने।
हम्म।
ओरल सेक्स से क्यों होता है भाई? ड्रॉपलेट है, वहाँ पे नोज है, वहाँ पे सिक्रीशन है, वो एक दूसरे को ट्रांसमिट हो सकते हैं। और दूसरी बात, एनल सेक्स में बहुत बार फीसेस में भी एक कोरोना आता है, पेरी एनल रिंगिंग है या लीकिंग की वजह से डेफिनेटली हो सकता है। तो ऐसे केस में कंडोम या डेंटल डैम यूज़ करना चाहिए, या ये अवॉइड किया तो सबके लिए बहुत अच्छा है।
सर एक आखिरी सवाल आपसे पूछना चाहूँगा, कोरोना पैंडेमिक के दौरान अगर कोई ऐसा पार्टनर है जो आपके साथ नहीं रहा है और आपको उसके साथ एक्टिविटी करनी है तो क्या सावधानी बरतनी चाहिए?
श्योर, डेफिनेटली नहीं रहता है। यस यस करनी है। यस सुमित जी, ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इवन अपना भी पार्टनर हो, अभी क्या रहता है, लोग दो सिटी में काम करते हैं या कुछ कोरोना वॉरियर्स को हॉस्पिटल जाना है, भाई कुछ पुलिस डिपार्टमेंट के लोगों को बाहर जाना है, बाहर जाके और अंदर आना है, ऐसे केसेस में कैरियर बन के आ सकते हैं।
हम्म।
तो पहले उन्होंने वॉशरूम में जाके बात लेना है, बात लेने के बाद में काफ़ी अच्छी तरह से सैनिटाइज़र, जो हम एस एम एस बोलते हैं, सैनिटाइजेशन है, क्लीनिंग है, मास्क है, वो यूज़ करना है।
हम्म। हम्म।
यानी अपना भी पार्टनर होगा ये प्रोटेक्शन लेके आपको सेक्स करना है या बाहर का अननोन होगा, तो ऐसे केसेस में भी ये केयर बरतनी है। पहले पर्सनल हाइजीन, बात है, शावर है और बाद में सैनिटाइज यूज़ करके आप मास्क यूज़ करके आपकी एक्टिविटी डेफिनेटली कर सकते हो।
हम्म। हम्म। Definitely sir, thank you so much, आपने सारी चीज़ें हमारे साथ शेयर की और दर्शकों भी, दर्शक एक्चुअली ये सारी चीज़ें जानने के लिए वेट कर रहे थे।
या या डेफिनेटली yes, लेकिन अभी क्लैरिफाई हो गया।
So thank you so much sir.
ओके या।
Definitely sir. पर दर्शकों, आप भी डॉक्टर साहब की सलाह ले सकते हो। आपके स्क्रीन पे जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स आप देख रहे हो उसके जरिए आप सर की अपॉइंटमेंट ले सकते हो और आपको बहुत ही पॉजिटिव तरीके से सर का कंसल्टेशन ज़रूर हासिल होगा। चलिए दोस्तों, आज के शो में समय हो चला है यहीं पे रुकने का। शुक्रिया।